कृषि कानूनों के खिलाफ महीनों से जारी किसान आंदोलन न सिर्फ सरकार, बल्कि रिलायंस के मालिक mukesh ambani के लिए भी समस्या बन चुका है। दरअसल प्रदर्शनकारी किसानों का मानना है कि इन विवादित कानूनों को सरकार mukesh ambani और गौतम अडानी जैसे उद्योगपतियों को फायदा पहुँचाने के लिए लाई है। किसान कई बड़े कॉरपोरेट घरानों के बहिष्कार का ऐलान कर चुके हैं और उनके सबसे बड़े प्रतीक के रूप में रिलायंस और उसके मालिक mukesh ambani निशाने पर हैं। हालाँकि रिलायंस ने सफाई दी है कि नए कृषि कानूनों से उसका कोई वास्ता नहीं है, लेकिन किसान भरोसा करने को तैयार नहीं है। अंतर्राष्ट्रीय न्यूज एजेंसी रॉयटर्स ने सूत्रों के हवालों से खबर दी है कि नए कृषि कानूनों के खिलाफ तीन महीने से ज्यादा समय से चल रहे आंदोलन के चलते Reliance Industries के दर्जनों रिटेल स्टोर बंद हैं, जिससे कंपनी को करोड़ों रुपए का नुकसान उठाना पड़ा है। अक्टूबर के बाद से पंजाब के टॉप रिटेलर में शामिल रिलायंस रिटेल के लगभग 100 से अधिक स्टोर में से आधे और विरोध प्रदर्शन का केंद्र भटिंडा जिले में वॉलमार्ट का पचास हजार वर्ग फुट में फैला स्टोर पूरी तरह बंद है। दरअसल ये सभी स्टोर किसानों द्वारा संभावित हिंसा के चलते बंद किए गए हैं। एजेंसी के मुताबिक रिलायंस के स्टोर पूरे राज्य में बंद होने से नुकसान का अनुमान लाखों डॉलर यानी कई करोड़ रुपए में है, जबकि वॉलमार्ट को अनुमानित 80 लाख डॉलर से अधिक का नुकसान हुआ है। वॉलमार्ट के देश में उनतीस स्टोर हैं। इससे पहले दिसंबर में विरोध प्रदर्शनों ने रिलायंस जियो के लगभग 2000 टावरों और कंपनी के कई पेट्रोल पंपों को भी बाधित कर दिया था। उससे पहले किसानों की ओर से जियो सिम और रिलायंस के म्यूजिक ऐप के बहिष्कार का ऐलान हुआ था। किसान अपना रोष जताने के लिए जगह-जगह न सिर्फ सिम जला रहे हैं, बल्कि बकायदा सोशल मीडिया पर बॉयकॉट जियो और पोर्ट जियो के अभियान चला रहे हैं। इन नामों से बने हैशटैग वायरल हो रहे हैं। कई उपयोगकर्ताओं ने अपने जियो मोबाइल नेटवर्क और जियो फाइबर नेट कनेक्शन को रद्द करने के बारे में सोशल मीडिया पर पोस्ट करना शुरू कर दिया है। उन्होंने पोर्टिंग और सिम रद्द करने के अनुरोध के स्क्रीनशॉट पोस्ट किए और दूसरों से भी ऐसा करने का आग्रह किया। नवंबर में विरोध प्रदर्शनों के चलते पंजाब में कारोबार को 4 बिलियन डॉलर के आर्थिक नुकसान का अनुमान लगाया गया है, जबकि एक उद्योगों पर नजर रखने वाली एक संस्था ने इसे भारतीय अर्थव्यवस्था को 9.6 बिलियन डॉलर के कुल नुकसान का अनुमान लगाया है। जानकारों के मुताबिक अगर किसान आंदोलन में जन भागीदारी बढ़ती है और ये लंबे समय तक चलता है तो रिलायंस को इसकी भारी कीमत चुकानी पड़ सकती है। राहुल गौतम की रिपोर्ट, गो न्यूज़।